दोस्तों मेरा नाम अंकलेश चौहान है और आज के इस वीडियो से मैं सुरुआत कर रहा हूं तीन हजार रोज बर रोज बोलने वाले जो सब्दों होते हैं जो हमेशा हमें काम आते हैं ऐसे 3000 words की मैं सुरुआत करने जा रहा हूँ, उस video series की सुरुआत करने जा रहा हूँ इन 3000 words अगर आपके दिमाग में हैं, तो आप English बोलने में, लिखने में और पढ़ने में कभी भी चूक नहीं कर सकते हैं आपको English बोलना आना ही आना है, अगर ये 3000 words आपके दिमाग में चल रहे हैं मुझे पता है कि 3000 words एक ही साथ दिमाग में चलना ये impossible के करीब बात होती है लेकिन अगर हम practice करें तो ये 3000 words आराम से हमारे दिमाग में आ सकते हैं words को तयार करने के लिए हमें सिर्फ ये जलूरी नहीं होता है कि वर्ड को pronunciation आ जाए और उसका अर्थ आ जा जाए तो हमें दिमाग में घुच जाता है उसके related words भी हमारे दिमाग में होने चाहिए और वर्ड के pictures भी हमारे दिमाग में होने चाहिए इसकी वज़े से मैंने इस जो वीडियो हैं इसके अंदर हर एक स्लाइड के अंदर एक-एक words के बारे में मैंने उसके related words और उसके pictures को साथ में रख करके समझाया है मैं 20-20 words के एक-एक वीडियो में बनाने जा रहा हूँ कि जो मैं पूरा करते-करते इसको 3000 words तक लेकर करके जाओगा और जल्दी इसे complete करोगा तो चलिए सुरुआत करते हैं आज का जो पहला word है वो है peace, peace का मतलब होता है टुकडा जैसा कि picture में आपको दिखाई दे रहा है पीजा का टुकडा दो अलग-अलग दिखाई दे रहा है यहाँ पर तो piece बोलते है piece का मतलब होता है टुकडा इसके समान सब्द कर देखे जाए तो bit समान सब्द होता है और chunk bit और chunk समान सब्दों में अगर ज़्याद ध्यान नहीं देने की जड़ोता है तो कोई बात नहीं लेकिन कई बार आपको समान सब्दों में ऐसे सब्द मिल जाएंगे जो पहले से आपको आते हों और इसके विलोम सब्द मतलब की विरुदारती सब्द जो होते है होल का मतलब होता है पूरा एंटायरली का मतलब भी होता है ठीक है तो पीस का मतलब आपको पूरी तरह समझ में आ गया है पीस जो है वह आप याद रखेगा दूसरा वर्ड है C-H-A-N-G-E Change Change का मतलब होता है बदलना या फिर परिवर्तन जैसे कि यहाँ पर यह एक upset बंदा है और यहाँ पर यह normal बंदा है और यहाँ पर यह मुस्कुराता हुआ बंदा है तो change हुआ यह तो यह change इसको कहता है इसको समान सब्द अगर देखा जाए तो modification और alter यह दोनों समान सब्द है और willom सब्द है remain का मतलब की unchanged होना वैसा का वैसा होना और unchanged भी होता है विलोम सब्द permanence permanence का मतलब होता है देखो permanent अलग होता है दोनों को permanence और permanent दोने Bowl कि सब्सक्राइब उटाइब मतलब होता है कि उच्छा को या फिर दॉय, इसका मतलब होता है इसका टॉल.. 待क है घ्रेट मतलब की महान न वरेच एक यहाँ होता है ऍसनल टॉल टॉल मतलब के इंद्स नोएर हिसंदित cotton आड़ी है ज्यादा, वो भी समान सब्द के रूप में आता है, little, little का मतलब होता है, small मतलब भी होता है, छोटा, विरुदार थी सब्द है, offer, offer का मतलब होता है, प्रस्ताव या फिर चेश्टा करना, किसी को offer देते हैं, कि हमारा प्रस्ताव ये है, आपको स्विकार करना है, या नहीं कर करना है, वो आपकी मर्जी है, proposal होता है, bid होता है, और deal होता है, bid का मतलब हराजी भी होता है, कि हम propose कर रहे है, वो भी एक समान सब्द के रूप में आता है, deal का मतलब भी होता है, कि हम किसी के साथ deal कर रहे है, offer का समान सब्द है, willow सब्द है, denial मतलब की मना करना, refusal, इंकार क करना कि जा फा से कहते हैं कि समान सब्द में आएगा नियर और मतलब की बंद करना विलोम सब्द है open, खोलना, far, far मतलब की बहुत ही दूर, close मतलब की पास होना और far मतलब दूर होना, मतलब close के दो मतलब निकल के आते हैं, बंध होना और दूसरा होता है पास ला होना share, share का मतलब होता है भाग या बाटना, share का मतलब होता है भाग करना या फिर बाटना इसके समान सब्द है part, part मतलब होता है भाग करना, distribute मतलब की अलग अलग तरीके से सब को बाटना, split मतलब की उसको भी मतलब बलता है भाग करना पर एक में से दो को स्फिलेट कर देखा मतलब कि एक मिसे दो बागता होल मतलब पुरा इन्टारली का मतलब होता है यह फिर आउसर कंगे हमारे पास होते इसलिए यह सभूल लिया वह इसका समाल विद्ञिकर में विलोम सब्द का मतलब तो आपको पता है bad luck मतलब की opportunity का विलोम है bad luck और closer मतलब की बंद होना query query का मतलब होता है प्रश्ण या फिर जिग्यासा होना समान सब्द है इसके question और problem विलोम सब्द है इसके reply और answer query का तो q-u-e-r-y query four four का मतलब होता है के लिए या फिर प्रती off और four के अंदर हमेंसा confusion रहता है इसलिए मैंने यहां पर इसा पिछल लिया हुआ है off का मतलब होता है का जैसे की do you need two glasses of water off water मतलब की दो glass बरे पानी चाहिए आपको आपको चाहिए पानी के लिए समझ में आया कि नहीं है देखिए पहले में off का मतलब यह होता है कि आपको पानी से भरा हुआ ग्लास चाहिए या फिर पानी को भरने के लिए कप चाहिए ठीक है तो यह दोनों का मतलब अब आपको समझ में आ गया होगा समान सब्द में on behalf या फिर एस विलोम सब्द के अंदर not for evidence evidence का मतलब होता है सबूत या फिर प्रमान समान सब्द में आएगा indication और proof विलोम सब्द में है हाइडिंग और डिस प्रूफ है फार फार मतलब दूर या फिर दूरस्त तो यह नियर हुआ पास में है वह और दूर मतलब की फार कि समान सब्द है डी या फिर लॉंग विलोम सब्द है नियर many का मतलब होता है बहुत जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है यह बहुत सारे है few मतलब की कम यह दोरों अपोजिट सब्द है few मतलब कम और many समान सब्द है lots मतलब की बहुत सारा और numerious मतलब होता है बहुत सारा कि विलोम सब्द में आएगा few मतलब थोड़ा फैक्ट का मतलब होता है सच सत्य फैक्ट को बोलते है समान सब्द है truth और reality विलोम सब्द है lie मतलब जूट बोलना theory मतलब की theory बनाना मतलब बोलते है न सीन बना रहा है ऐसा कर गए डिनर डिनर का मतलब होता है रात का खाना न कि दिन का खाना रात के खाने को हम डिनर कहते है बैंक्वेट होता है इसका समान सब्द और evening meal भी बहुतते हैं इसे का विलोम सब्द मुझे मिल नहीं रहा था इसलिए नहीं कर दिया कि यहां पर चलो कोई डिनर का कोई विलोम सब्द होता ही नहीं है मेरे गहल से इसूर इसूर का मतलब होता है जरूर या फिर अवस्य जो बीना हमारे सुटे समझे आ जाये हुसे कहते हैth रेंसims Curly Large L.A.R.G.E. Nice Large का मतलब होता है विशाल का मतलब होता है बड़ा जैसा कि मैंने यहार आपर डाइनसूर का स्पिक्चल लिया हुआ है बहुत बड़ा होता है विग मतलब बड़ा और यूज का मतलब भी होता है बड़ा विलोम सब्द का मतलब होता है little मतलब छोटा, small मतलब छोटा short, short का मतलब होता है छोटा या पिर कम समान सब्द में है little मतलब छोटा, tall मतलब की बड़ा होता है चुली मैंने यहाँ पर समान सब्द में लिया हुआ है जो की आना चीए विलोम सब्द में विलोम सब्द में आएगा long, long मतलब बड़ा, tall मतलब बड़ा, short मतलब छोटा, यह tall को जो है इसको ignore कीजिएगा, tall जो है वो विलोम सब्द में आएगा, memory, m-e-m-o-r-y, memory का मतलब होता है, smriti, या फिल याद, या फिल याद रखना, समान सब्द में है, recall, मतलब की किसी चीज को हम याद करते हैं, उसे recall करते हैं, विलोम सब्द में है, forget, forget का मतलब होता है, भोल जाना, और आज का last word है, last, last मतलब अन्तिन, या फिर पिछला, समान सब्द में आएंगे, final, या फिर finish, और विलोम सब्द में है, start, या फिर beginning, या फिर first, first के बाद, जो विलोम सब्द होगा, first का, वो भी last होगा, ठीके दोस्तों, ये था मेरा सुरुवाती 20 word, जो की 3000 words में से एक है, ये part 1 है, इसी तरह से मैं आगे बनाता जाऊँगा वीडियो और आप लोग देखते जाएगा, वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे like, share और comment जरूर कीजेगा, अगर आपको comment में कुछ और भी चीज़ चाहिए, तो मुझे comment करते रहिए, मैं comment हर एक के देखता हूँ, और उसको reply भी करता हूँ, मिलता है next video में, bye